नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
घर के अंदर भी पहने मास्क, केंद्र सरकार। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सोमवार को कहा कि कोरोना वायरस संक्रमण के चेन को तोड़ने के लिए सभी लोगों को आवश्यक रूप से कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। अगर कोई व्यक्ति प्रोटोकॉल का उल्लंघन करता है तो वह 30 दिनों में 406 लोगों को संक्रमित कर सकता है। मंत्रालय के अतिरिक्त सचिव ने कहा कि अब लोग घर के अंदर भी मास्क लगाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। वैक्सीन के बारे में जानकारी देते हुए उन्होंने कहा कि भारत में अब तक कोविड 19 टीके के 14 करोड़ खुराक दी गई है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार आने वाले कुछ दिनों तक झारखंड के लोगों को गर्मी सताएगी। अप्रैल माह के अंतिम सप्ताह से पूरी मई लोगों को गर्मी का एहसास होगा। मौसम विभाग के अनुसार अगले दो से तीन दिनों में राजधानी का पारा 41 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। वहीं राज्य के अन्य जिलों में 43 डिग्री सेल्सियस तक तापमान जा सकता है। बता दें, अभी राजधानी का पारा 38 डिग्री सेल्सियस के आसपास ही है। मौसम विभाग के अनुसार अभी मौसम शुष्क रहेगा और साफ भी रहेगा। टीका उपलब्ध नहीं होने पर एक मई से सीमित संख्या में शुरू हो सकता है टीकाकरण। राज्य में एक मई से 18 से 44 वर्ष आयु वर्ग के नागरिक को सीमित संख्या में टीकाकरण शुरू हो सकता है। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड द्वारा इस आयु वर्ग के लोगों के टीकाकरण शुरू करने की तैयारी की जा रही है। फिलहाल टीके की उपलब्धता के आधार पर ही इस आयु वर्ग के लोगों का टीकाकरण होगा। दरअसल राज्य सरकार के पास टीके के बहुत कम डोज बचे हैं। वहीं सीरम इंस्टीट्यूट से अभी तक बाकी लगभग 10 लाख बाकी डोज भी नहीं मिल पाई है। सीएम हेमंत ने गुजरात के मुख्यमंत्री को लिखा पत्र, समय पर ऑक्सीजन टैंक की आपूर्ति में करे सहयोग। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी को पत्र लिखकर ऑक्सीजन टैंक और अन्य मेडिकल उपकरणों के डिलीवरी में देरी पर संज्ञान लेने का आग्रह किया है। साथ ही निवेदन किया है कि वे गुजरात के निर्माताओं से मेडिकल ऑक्सीजन टैंक को सिलेंडरों और वेपोराइजर के जल्द आपूर्ति के लिए कहे। सीएम हेमंत ने पत्र में लिखा है कि कोरोना महामारी के इस संकट की घड़ी में यह अच्छा होगा कि यदि हम सभी समय पर सेवा के वितरण को सुनिश्चित करने के लिए एक साथ काम कर सकते हैं। झामुमो ने मुख्यमंत्री से की पूर्ण लॉकडाउन करने की मांग। झारखंड मुक्ति मोर्चा रांची जिला समिति की बैठक सोमवार को वर्चुअल माध्यम से मुश्ताक आलम की अध्यक्षता में हुई। कहा गया कि कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर पूर्ण लॉकडाउन की मांग की गई है। पत्र में कहा गया है कि पूरे देश में कोरोना की दूसरी लहर चल रही है। झामुमो रांची जिला समिति आग्रह करती है कि राज्य के आम जनमानस को देखते हुए पूरी तैयारी के साथ कम से कम चौदह दिनों का पूर्ण लॉकडाउन।
उत्तराखंड हादसे में मारे गए झारखंड के ग्यारह श्रमिकों को मुआवजा देगी राज्य सरकार। रामेश्वर उरांव। राज्य के मंत्री सह खूंटी जिला के बीस सूत्री प्रभारी मंत्री रामेश्वर उरांव ने कोरोना संक्रमण से उत्पन्न स्थिति से निपटने को लेकर सोमवार को खूंटी में वरीय अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। समीक्षा बैठक के दौरान रामेश्वर उरांव ने पिछले दिनों उत्तराखंड के चमोली जिलों के जोशीमठ में ग्लेशियर टूटने से राज्य के ग्यारह श्रमिकों की मौत पर दुख व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने मृतकों के आश्रितों को मुआवजा राशि देने का फैसला किया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रिम्स पहुंच कर लिया जायजा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को रिम्स स्थित मल्टी स्टोरेज पार्किंग बिल्डिंग में तैयार हो रहे 350 बेड तथा इमरजेंसी 50 बेड वाले ऑक्सीजन युक्त कोविड वार्ड का निरीक्षण किया। इसके बाद उन्होंने डोरंडा स्थित शहरी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में बने 100 बेड वाले ऑक्सीजन युक्त कोविड वार्ड का शुभारंभ भी किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि कोरोना संकट में अस्पतालों में ऑक्सीजन युक्त बेड की अधिक आवश्यकता पड़ रही है। राज्य सरकार ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड बढ़ाने को लेकर निरंतर प्रयास कर रही है। चुनाव आयोग का आदेश, नैसी सहाय होगी देवघर की डीसी। भारत निर्वाचन आयोग ने आगामी दो मई को मधुपुर विधानसभा उपचुनाव के लिए मतगणना से पहले एक और बड़ा फैसला लेते हुए देवघर के उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री को पद से हटाने का आदेश दिया है और नैसी सहाय को उपायुक्त बनाने का आदेश दिया है। आयोग के सचिव अरविंद कुमार ने राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को सोमवार को ईमेल और स्पीड पोस्ट से भेजे आदेश में कहा है कि तत्काल प्रभाव से मंजूनाथ भजंत्री की जगह नैसी सहाय को देवघर जिले का उपायुक्त सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी बनाया जाए। रांची में दिखा सूर्य के चारों तरफ सतरंगी घेरा। राजधानी रांची और आसपास के कई हिस्सों में सोमवार को तेज धूप के बीच सूर्य के चारों ओर रंगीन इंद्रधनुष का अद्भुत नजारा देखने को मिला। आमतौर पर धनुषाकार होने वाले इंद्रधनुष ने अपने सात रंगों से सूरज को गोलाकार में घेर लिया था। इस नज़ारे को रांची वासियों ने अपने कैमरों में कैद किया। झारखंड में पचपन सौ इकतालीस नए केस मिले हैं, जो रांची से सोलह सौ छियासी, पूर्वी सिंहभूम छः सौ चार, धनबाद अट्ठासी, बोकारो तीन सौ तेरह, हजारीबाग चार सौ, रामगढ़ दो सौ इक्कीस, कोडरमा दो सौ छियासठ, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ संतावन, देवघर एक सौ तिरासी, पलामू तीन सौ पंद्रह, सरायकेला पचपन, गुमला एक सौ सड़सठ, गिरिडीह दो सौ उनतीस, गढ़वा एक सौ उन्नीस, लातेहार एक सौ सैंतीस, गोड्डा एक सौ ग्यारह, सिमडेगा एक सौ बारह, साहिबगंज बयालीस, दुमका एक सौ छब्बीस, लोहरदगा नब्बे, चतरा बावन, जामताड़ा चौवन, पाकुड़ चौदह मिले हैं। झारखंड में एक सौ चौबीस की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्कीस सौ पंद्रह है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या उनचास हज़ार पाँच सौ चार है। भारत में तीन लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ पंद्रह नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख संतानवे हज़ार आठ सौ अस्सी है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या अट्ठाईस लाख पचहत्तर हज़ार इकतालीस है। भारत में दो लाख अड़तालीस हज़ार छः सौ उनचालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी चार हज़ार अठारह मरीज स्वस्थ हुए हैं।